Edu Villa Point चैनल में आपका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन के सामाजिक विज्ञान इतिहास पाठ एक की वर्कशीट नंबर छः। बच्चों, आज की वर्कशीट में हम लोग फ्रांसीसी क्रांति के छठे भाग को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने इसके पांच भाग पढ़ लिए हैं और आज के पार्ट में हम लोग महिलाओं के लिए क्रांति के अर्थ को समझेंगे, दास प्रथा के बारे में जानेंगे और फिर फ्रांसीसी क्रांति की विरासत, मतलब फ्रांसीसी क्रांति से हमें क्या-क्या प्राप्त हुआ, इन बातों को हम जानने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। फ्रांसीसी क्रांति जानते हैं कि बहुत ही ऐतिहासिक क्रांति थी और इसने विश्व को बहुत दिया, बहुत कुछ दिया। और आज हम इस वर्कशीट में इस चीज़ का डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि महिलाओं के लिए क्रांति का अर्थ क्या था। महिलाएं फ्रांसीसी क्रांति की गतिविधियों में सक्रिय रूप से शामिल थीं, मतलब जो फ्रांसीसी क्रांति हुई उसमें महिलाएं शामिल थीं। उन्हें उम्मीद थी कि क्रांतिकारी सरकार उनका जीवन सुधारने हेतु ठोस कदम लेगी। अधिकांश महिलाओं के पास पुरुषों की तुलना में बेहद कम अवसर उपलब्ध थे, मतलब कि वहाँ पुरुषों की स्थिति अच्छी थी और महिलाओं की स्थिति बुरी थी। राजनीतिक अधिकार महिलाओं को नहीं मिले हुए थे, लेकिन कुछ कुछ सुधार आने की उम्मीद थी। इस वजह से महिलाएं भी राजनीतिक फ्रांसीसी क्रांति में शामिल हुईं और अपने अधिकार के लिए भी उन्होंने आवाज़ उठाया। महिलाओं ने अपने हितों पर चर्चा करने के लिए राजनीतिक क्लब शुरू किए और अखबार निकाले। उन लोगों ने राजनीतिक क्लब शुरू किया जहां कुछ महिलाएं बैठती थीं और राजनीति से संबंधित और अपने राजनीतिक अधिकारों की लड़ाई और बातों से संबंधित बातें होती थीं, योजनाएं बनती थीं, तब जाकर कुछ उससे संबंधित क्रियाकलाप होता था। और महिलाओं ने अखबार भी निकाला। उनकी एक प्रमुख मांग पुरुषों के समान राजनीतिक अधिकार की थी। महिलाओं की मांग थी कि पुरुष को जितने भी राजनीतिक अधिकार मिले हैं, जैसे मतदान का अधिकार, चुनाव लड़ने का अधिकार, शासन में शामिल होने का अधिकार, ये सारे अधिकार महिलाओं को भी मिलने चाहिए। सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान में उन्हें निष्क्रिय नागरिक का दर्जा दिया गया, लेकिन इतना सब कुछ करने के बाद सत्रह सौ इक्यानवे में जब संविधान बना तो उसमें महिलाओं को निष्क्रिय नागरिक का दर्जा दिया गया। शुरू में क्रांतिकारी सरकार ने सुधार लाने वाले कुछ कानून लागू किए। जब क्रांतिकारी सरकार बनी तो सुधार लाने वाले कुछ कानून लागू हुए, जैसे लड़कियों के लिए स्कूली शिक्षा को अनिवार्य बना दिया गया, तो यह एक अच्छा सुधार हुआ। अब शादी को स्वैच्छिक अनुबंध माना गया और नागरिक कानूनों के तहत उनका पंजीकरण किया जाने लगा। तलाक को कानूनी रूप दे दिया गया और मर्द औरत दोनों को ही इसकी अर्जी देने का अधिकार दिया गया। उसके बाद अब महिलाएं व्यावसायिक प्रशिक्षण ले सकती थीं, कलाकार बन सकती थीं और व्यवसाय चला सकती थीं। ये सारी बातें होने लगी।
लेकिन राजनीतिक अधिकारों के लिए महिलाओं का संघर्ष जारी रहा। इनके नेत्रियों में सबसे महत्वपूर्ण थी ओलंप दे गूंज, जो नागरिक महिलाओं के लिए अधिकारों की लड़ाई हो रही थी उसमें जो नेत्री थी वह थी ओलंप दे गुंज। और सत्रह सौ इक्यानवे में इन्होंने पुरुष एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र की तर्ज पर महिला एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र तैयार किया। ओलंप दे गुंज ने एक घोषणा पत्र तैयार किया, कौन सा? महिला एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र, कि महिलाओं को भी नागरिक अधिकार मिलना चाहिए और महिला अधिकारों के लिए आवाज़ उठाई। आतंक राज के दौरान सरकार ने महिला क्लबों को बंद करने और उनकी राजनीतिक गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाने वाला कानून लागू किया। नेशनल कन्वेंशन के शासनकाल में ओलंप दे गूंज पर देशद्रोह का मुकदमा चलाया गया और उन्हें फांसी दे दी गई। मतलब नेशनल कन्वेंशन के शासनकाल में महिलाओं की स्थिति बहुत खराब रही होगी। अंततः सन 1946 में महिला, फ्रांस की महिलाओं ने मताधिकार का, मताधिकार हासिल किया। मतलब उनकी लड़ाई लगभग 150 वर्ष तक चली और 150 वर्ष के बाद महिलाओं को मताधिकार प्राप्त हुआ। नेक्स्ट है दास प्रथा और क्रांति। उपनिवेशों में दास प्रथा का उन्मूलन जैकोबिन शासन के क्रांतिकारी सामाजिक सुधारों में से एक था। जैकोबिन शासन ने जो सामाजिक क्रांतिकारी सुधार किया उसमें उसने सबसे अच्छा काम किया कि दास प्रथा का उन्मूलन किया, दास प्रथा का अंत किया। कैरेबियाई उपनिवेश तंबाकू, नील, चीनी एवं कॉफी जैसी वस्तुओं के महत्वपूर्ण आपूर्तिकर्ता थे। अपरिचित एवं दूर देश जाने और काम करने के प्रति यूरोपियों की अनिच्छा से श्रम की कमी को यूरोप, अफ्रीका एवं अमेरिका के बीच त्रिकोणीय दास व्यापार द्वारा पूरा किया गया। मतलब कि इतने दूर कोई भी यूरोपीय व्यक्ति नहीं जाना चाहता था, वहाँ जाकर कोई काम नहीं करना चाहता था, जैसे तंबाकू का काम, नील का काम, चीनी का काम, कॉफ़ी का काम। तो इसलिए इन लोगों ने एक त्रिकोणीय दास व्यापार चलाया जो कि यूरोप, अफ्रीका एवं अमेरिका के बीच चला। दास व्यापार सत्रहवीं शताब्दी में शुरू हुआ और फ्रांसीसी सौदागर अफ्रीका से स्थानीय सरदारों से दास खरीदते थे। मतलब अफ्रीका के जो लोकल सरदार थे वह कुछ दासों को इकट्ठा करके फ्रांसीसी व्यापारियों को बेचते थे और ये फ्रांसीसी व्यापारी उन दासों को ला करके यूरोप में बेचते थे, अमेरिका में भेजते थे। दास व्यापार पर निर्भर व्यापारियों के विरोध के भय से नेशनल असेंबली में कोई कानून पारित नहीं किया गया और दास व्यापारियों का इतना प्रभाव था कि इनके विरोध से दास व्यापारियों के खिलाफ नेशनल असेंबली की जो सरकार बनी थी उसमें इनके खिलाफ कोई भी कानून पारित नहीं किया गया। सन सत्रह सौ चौरानवे के कन्वेंशन ने फ्रांसीसी उपनिवेशों में सभी दासों की मुक्ति का कानून पारित कर दिया।
सत्रह सौ चौरानवे में जो कन्वेंशन ने फ्रांसीसी उपनिवेश थे उन सबों में दासों की मुक्ति का कानून पारित कर दिया और 10 वर्ष बाद नेपोलियन ने दास प्रथा पुनः शुरू कर दी। बागान मालिकों को गुलाम बनाने की स्वतंत्रता मिल गई और सभी फ्रांसीसी उपनिवेशों से अंतिम रूप से दास प्रथा का उन्मूलन 1848 में किया गया। अब है फ्रांसीसी क्रांति की विरासत। फ्रांसीसी क्रांति ने क्या दिया, इससे दुनिया को क्या मिला, इस चीज़ को हम देखते हैं। स्वतंत्रता और जनवादी अधिकारों के विचार फ्रांसीसी क्रांति की सबसे महत्वपूर्ण विरासत थे। सन सत्रह सौ नवासी में सेंसरशिप की समाप्ति हुई। अधिकारों के घोषणा पत्र ने भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को नैसर्गिक अधिकार घोषित कर दिया। मतलब सत्रह सौ नवासी में जो सेंसरशिप समाप्त हुआ तो उसमें अधिकारों के घोषणा पत्र ने भाषण एवं अभिव्यक्ति, मतलब कोई भी अपने विचार को अभिव्यक्त कर सकता है, भाषण दे सकता है, अपने विचार व्यक्त कर सकता है, इन सभी अधिकारों की घोषणा की गई। ये विचार फ्रांस से निकलकर बाकी दुनिया में फैले कि विचारों की स्वतंत्रता होनी चाहिए, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता होनी चाहिए। इनके कारण समान सामंती व्यवस्था का नाश हुआ। औपनिवेशिक समाजों ने स्वतंत्रता के अपने आंदोलन में दासता से मुक्ति के विचार को नई परिभाषा दी। तो स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, ये सभी बातें जो हैं फ्रांस की क्रांति के विरासत हुए। और अब यहाँ पर कुछ प्रश्न हैं, जैसे फ्रांसीसी महिलाओं के लिए क्रांति का क्या अर्थ और महत्व था, फ्रांस की राजनीति और व्यापार में दासों का क्या महत्व रहा, फ्रांसीसी क्रांति के बाद कौन-कौन से कानून बने जिनसे आम लोगों का जीवन प्रभावित हुआ, और फ्रांसीसी क्रांति के उन विचारों की सूची बनाइए जिनका प्रभाव हम अपने जीवन में स्पष्ट रूप से देख पाते हैं। तो चलिए अब इन प्रश्नों का उत्तर करते हैं। प्रश्न एक, फ्रांसीसी महिलाओं के लिए क्रांति का क्या अर्थ और महत्व था? उत्तर, फ्रांसीसी महिलाओं के लिए क्रांति का अर्थ स्वतंत्रता और समानता था। क्रांति का महत्व इसको कुछ बिंदुओं से समझते हैं। महिलाओं ने स्वयं के राजनीतिक लाभ और समाचार पत्र शुरू किए। उन्होंने मतदान के अधिकार की मांग की। उन्होंने असेंबली के लिए चुने जाने और समान राजनीतिक पद के अधिकार की मांग की। लेकिन क्रांति के बाद महिलाओं को निष्क्रिय नागरिक घोषित कर दिया गया और उन्हें राजनीतिक अधिकार देने से इनकार कर दिया गया। अब प्रश्न दो है, फ्रांसीसी राजनीति और व्यापार में दासों का क्या महत्व है? तो इसका उत्तर है, बागानों में श्रम की कमी को दूर करने के लिए यूरोप, अफ्रीका और अमेरिका के बीच एक त्रिकोणीय दास व्यापार सत्रहवीं सदी में शुरू हुआ।
दूसरा पॉइंट है, बागानी कृषि पूरी तरह दास व्यापार पर निर्भर थी। तीसरा है, अमीर दास व्यापारियों के राजनीतिक प्रभाव और विरोध के डर के कारण इसे लंबे समय तक समाप्त नहीं किया गया और 1848 में सभी फ्रांसीसी उपनिवेशों में इसे समाप्त कर दिया गया। प्रश्न तीन है, फ्रांसीसी क्रांति के बाद कौन से कानून बने जिससे आम लोगों का जीवन प्रभावित हुआ? इसका उत्तर है, फ्रांसीसी क्रांति के बाद सरकार ने कुछ सुधार कानून लागू किए, जैसे लड़कियों के लिए स्कूली शिक्षा अनिवार्य कर दी गई, अब विवाह को एक शैक्षिक अनुबंध घोषित किया गया, तलाक को वैध करार दिया गया और पुरुषों और महिलाओं को इसके लिए आवेदन करने का अधिकार दिया गया। अब महिलाएं व्यावसायिक प्रशिक्षण ले सकती हैं, कलाकार बन सकती हैं। और प्रश्न चार है, फ्रांसीसी क्रांति के उन विचारों की सूची बनाएं जिनका प्रभाव हम अपने जीवन में स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। तो इसका उत्तर है, फ्रांसीसी क्रांति के पांच मुख्य आदर्श थे: स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, लोकतंत्र और कानून का शासन। तो बच्चों, इस तरह से आपकी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.